ये है News Reporter Network. आप देख रहे हैं न्यूज रिपोर्टर live, सोच आपकी, आवाज हमारी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News Reporter Network और मैं हूं आपके साथ वंदना सती। शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला, लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर।
भाजपा का सदस्यता अभियान जारी, पार्टी की मुस्लिम वर्ग पर खास नजर। केदारनाथ धाम के लिए दूसरे चरण की हेलीकॉप्टर सेवाएं होंगी शुरू। अब तक छियासठ हजार से अधिक श्रद्धालुओं ने किए बाबा केदार के दर्शन। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जिला हरिद्वार की कानून व्यवस्था को लेकर हुए खफा, बारह सितंबर को मौन उपवास के बाद निकालेंगे पदयात्रा। हरीश रावत के मौन व्रत पर भाजपा ने कसा तंज, कहा मीडिया में छाए रहने की है आदत।
अब खबरें विस्तार से।
राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा संगठन महापर्व के तहत सदस्यता अभियान का आगाज हो गया है। वहीं सी एम पुष्कर सिंह धामी ने बीते दिनों भाजपा कार्यालय पहुंचकर भाजपा की सदस्यता का रिन्यूअल कराया, जिसके बाद ये अभियान पूरे प्रदेश में चलाया जा रहा है। भाजपा ने इस बार अपनी विचारधारा से उलट मुस्लिम वर्ग को भी नजर में रखा है। भारतीय जनता पार्टी मुस्लिम समुदाय के लोगों को पार्टी की सोच से जोड़ना चाहती है। खास बात यह है कि पार्टी अपनी इस रणनीति की बदौलत एक और बड़े लक्ष्य को पूरा करने का दावा भी कर रही है। भाजपा विधायक विनोद चमोली का कहना है कि भाजपा की तरफ से अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ का गठन किया गया है और पूरे देश में सदस्यता अभियान चलाया जा रहा है। इसी के तहत उत्तराखंड के अल्पसंख्यक लोगों को जोड़ने की जिम्मेदारी अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ को दी गई है। उन्होंने कहा, उत्तराखंड में करीब सत्रह लाख लोग मुस्लिम समाज के निवास कर रहे हैं, जिनमें फिलहाल पार्टी ने करीब एक लाख अल्पसंख्यकों को जोड़ने का लक्ष्य रखा है।
नहीं, ये पहले से ही है। हमारे पास एक अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ है, बाकायदा मोर्चा है, और हमारे कुल छह मोर्चों में से एक अल्पसंख्यक मोर्चा भी है और जो बहुत सक्रियता के साथ काम करता है, तो वो हमेशा सदस्यता अभियान में सम्मिलित। आज कोई नई चीज नहीं है। और बीजेपी ने सभी मोर्चों को टारगेट दिया, तो स्वाभाविक बात है वो भी हमारा एक मोर्चा, उसको भी टारगेट दिया, वो सदस्यता अभियान में हिस्सा लेंगे।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत बारह सितंबर को हरिद्वार जिले की कानून व्यवस्था को लेकर मौन उपवास के बाद पदयात्रा करेंगे। वो हरिद्वार के चंद्राचार्य चौक से परशुराम चौक तक पदयात्रा निकालेंगे। उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं से पदयात्रा में शामिल होने की अपील की है। पूर्व सी एम ने कहा कि हरिद्वार में कानून व्यवस्था बदहाल है। रानीपुर मोड़ पर ज्वेलरी शोरूम में दिन दहाड़े डकैती की घटना हुई है। भरे बाजार में डकैत मेहमान की तरह आए और उसी तरह गए। अभी तक पुलिस डकैती में शामिल आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। उन्होंने चेतावनी दी कि अगर ग्यारह सितंबर की शाम तक पुलिस डकैतों और माल को बरामद नहीं करती है तो बारह सितंबर को मैं हरिद्वार की कानून व्यवस्था को लेकर पदयात्रा करूंगा। इससे पहले वो ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर पंद्रह मिनट का मौन उपवास रखेंगे।
हाँ, यहाँ तक नौबत है, आज व्यापारी हरिद्वार के अंदर धरने पर हैं।
अपनी सुरक्षा की मांग को लेकर के, और ग्यारह तारीख को मैं भी शंकराचार्य चौक के आसपास एक किलोमीटर पदयात्रा करूंगा ग्यारह तारीख को।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत बारह सितंबर को हरिद्वार जिले की कानून व्यवस्था को लेकर मौन व्रत पर रहेंगे। इसी पर प्रतिक्रिया देते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर आर पी रतूड़ी ने कहा कि हरीश रावत को मीडिया में छाए रहने की अच्छी आदत है। हरीश रावत जब मुख्यमंत्री थे, उन्होंने उस समय उत्तराखंड के तमाम ऐसे मुद्दे थे जिनको नहीं सुलझाया, चाहे उत्तराखंड प्रदेश की राजधानी का मामला ही क्यों ना हो। उन्होंने इस मौन व्रत को हरीश रावत की नौटंकी करार दिया।
को निश्चित तौर पर मीडिया में रहने की एक अच्छी आदत है कि किस तरह से रहना है। ये सारे जब मुख्यमंत्री थे तो चाहे वो राजधानी का मामला हो, उसे क्यों नहीं सुलझाया, बहुत सारे अन्य मामले थे उन्हें क्यों नहीं सुलझाया जो आप उपवास करना पड़ रहा। ये केवल राजनीतिक नौटंकी है उनकी। वो अपने आप को सोशल मीडिया हो चाहे मीडिया हो, ये छाए रहने के लिए इस तरह का नाटक करते हैं।
स्थानीय जनता को ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने में दिक्कतों का सामना करने या अपने वाहन की आर सी ट्रांसफर कराने के साथ अन्य मांगों को लेकर मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने राजधानी देहरादून के आर टी ओ कार्यालय पहुंचकर प्रदर्शन किया। इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने आर टी ओ प्रशासन सुनील शर्मा से मिलकर अपनी मांगें पूरी करने के लिए ज्ञापन सौंपा। इस मौके पर कांग्रेस के प्रदेश महासचिव विनोद सिंह चौहान ने कहा कि हमने आर टी ओ से खनन के वाहनों में अतिरिक्त सामान ढोने पर रोक लगाना और जनता को ड्राइविंग लाइसेंस और आर सी ट्रांसफर में भ्रष्टाचार का सामना करने के खिलाफ ज्ञापन सौंपा है, जिस पर उन्होंने उचित कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है। वहीं दूसरी तरफ आर टी ओ प्रशासन सुनील शर्मा ने कहा कि कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने ई रिक्शा द्वारा सड़कों पर ट्रैफिक जाम की बात रखी है, जिसके लिए एनफोर्समेंट की टीमें काम कर रही हैं।
जो क्षेत्र की जनता है, जब वो यहाँ पे लाइसेंस या ट्रांसफ़र गाड़ी कराने आती है तो उसमें भ्रष्टाचार होता है बहुत ज़्यादा। तो उस मांगों को लेकर जैसे हमने कहा कि लाइसेंस का है, दूसरा ये है कि आपका जो खनन की गाड़ियाँ आती हैं वो इनकी ओवर स्पीड रहती है, उनमें तिरपाल, रेत और बजरी में तिरपाल नहीं रहती। उन मांगों को लेकर हमने आज उनको ज्ञापन दिया और उनसे उम्मीद जाहिर करी कि वो इस बात को अमल करेंगे और उन्होंने हमें आश्वासन भी दिया कि मैं इसके लिए पूरी टीम लगा के काम करूंगा।
राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत कल यानी कि दस सितंबर को देहरादून जिले में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस मनाया जाएगा। इसके तहत जिले के आंगनबाड़ी केंद्रों पर एक से छह वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों, सभी सरकारी गैर सरकारी विद्यालयों के छह से उन्नीस वर्ष के छात्रों को एल्बेंडाजोल की दवा खिलाई जाएगी। जनपद में छह लाख से अधिक बच्चों को दवा खिलाने का लक्ष्य रखा गया है। वहीं मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संजय जैन ने अभिभावकों से दस सितंबर को अपने बच्चों को विद्यालय और आंगनबाड़ी केंद्रों पर भेजने की अपील की है। वहीं डॉक्टर जैन ने बताया कि कृमि संक्रमण से बच्चों में खून की कमी, कुपोषण, भूख न लगना, बेचैनी, पेट में दर्द, उल्टी और दस्त, वजन में कमी जैसी परेशानियां होने लगती हैं, लेकिन एल्बेंडाजोल की दवा लेने से बच्चों के पेट में होने वाले कृमि संक्रमण को रोका जा सकता है। उन्होंने बताया कि दस सितंबर को दवा खाने से वंचित रह गए बच्चों और किशोरों को अठारह और उन्नीस सितंबर को अभियान चलाकर दवाई खिलाई जाएगी।
हर साल ये साल में दो बार ये हम बच्चों को अपने एल्बेंडाजोल टैबलेट देते हैं, जिससे कि उनके पेट के कीड़ों के लिए बेसिकली होता है। तो ये करीब साढ़े छः लाख बच्चों का हमारे जनपद का लक्ष्य है। इसमें हमारी सभी विभागों से बैठक हो गई है। मेनली इसमें शिक्षा विभाग का मेन रोल रहता है, क्योंकि स्कूलों के माध्यम से ही हम बच्चों को ये दवाई खिलाते हैं। तो हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि शत प्रतिशत इसमें हम लक्ष्य को प्राप्त करें।
गढ़वाल राइफल्स की चौदहवीं बटालियन का उनचासवां स्थापना दिवस राजधानी देहरादून में धूमधाम के साथ मनाया गया। प्रदेश के सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी मुख्य अतिथि के रूप में कार्यक्रम में शामिल हुए। देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले वीर शहीदों को मौन रखकर श्रद्धांजलि अर्पित की गई और वीर नारियों और वीरता पदक प्राप्त पूर्व सिपाहियों को सम्मानित किया गया। सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी ने कहा कि सैनिकों के सम्मान के लिए उत्तराखंड में सैन्य धाम का निर्माण किया जा रहा है, जिसका जल्दी ही लोकार्पण किया जाएगा। उन्होंने बटालियन के पूर्व सैनिकों को स्थापना दिवस की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि चौदहवीं बटालियन गढ़वाल राइफल्स में उनको सेवाएं देने का अवसर प्राप्त हुआ था। उन्होंने कहा, आज मैं जहां भी हूं उसके पीछे मेरी सैनिक पृष्ठभूमि है। उन्होंने अपने पलटन में बिताए पलों को भी याद किया। साथ ही ये भी कहा कि गढ़वाल राइफल्स वीरता की मिसाल है।
मैं तेरह नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को मैंने आर्मी में भर्ती हुआ था और अगस्त सतहत्तर में मैंने एक सैनिक के रूप में फोर्टीन गढ़वाल राइफल में अपनी सैनिक यात्रा शुरू की और आज इसका उनचासवां स्थापना दिवस है और हर वर्ष इस कार्यक्रम को हम मनाते हैं, क्योंकि मैं आज जहाँ कहीं भी हूँ मेरी सैनिक पृष्ठभूमि की बहुत बड़ी इसमें भूमिका है। और मैं हर मंच पे ये कहता हूँ कि अगर मैं फौज का गढ़वाल राइफल का सिपाही नहीं होता तो मैं आज विधायक भी नहीं होता और मंत्री भी नहीं होता।
जनपद रुद्रप्रयाग प्रवास के दौरान प्रदेश के कृषि मंत्री गणेश जोशी ने आज जनपद रुद्रप्रयाग के दुर्गाधार में पहुंच के खेतों का दौरा किया और मिलेट्स की फसल मंडवा, सोयाबीन, तौर, गहत, चौलाई का अवलोकन किया। इस अवसर पर उन्होंने स्थानीय किसानों से मिलकर उनकी समस्याएं सुनी और फसल की स्थिति पर चर्चा की। इस दौरान किसानों ने कृषि मंत्री के सामने अपनी विभिन्न समस्याएं रखी और कृषि मंत्री ने किसानों को उनकी समस्याओं के समाधान के लिए उचित कदम उठाने का आश्वासन दिया। उन्होंने बताया कि मिलेट्स की खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार लगातार किसानों को प्रोत्साहित कर रही है। उन्होंने बताया कि आज यहां के किसान भी उच्च गुणवत्तायुक्त वैरायटी वी एल मंडुआ का प्रयोग कर आत्मनिर्भर बन रहे हैं। उन्होंने बताया कि पहले मंडुआ की फसल छह महीने में तैयार होती थी, लेकिन उच्च गुणवत्तायुक्त वैरायटी बीजों के माध्यम से अब फसल पांच महीने में तैयार हो रही है। उन्होंने बताया कि किसानों के कल्याण और उनकी आय को दोगुना करने के लिए सरकार लगातार प्रयासरत है।
कि आज जहां देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दो हज़ार तेईस को इंटरनेशनल ईयर्स ऑफ मिलेट घोषित किया था, वहीं प्रदेश मुख्यमंत्री धामी जी ने मिलेट मिशन में तिहत्तर करोड़ अस्सी लाख की व्यवस्था की है। और हम इसके बीज पर जहां पचास परसेंट सब्सिडी अन्य फसल को मिलती है, इसमें हम अस्सी परसेंट सब्सिडी किसान को देते हैं।
और आज जो वैरायटी यहाँ पर लगाई है बी एल तीन सौ अस्सी, पहले मड़ुआ छः महीने में तैयार होता था, आज पाँच साढ़े पाँच महीने में तैयार होता है। और उसके साथ अन्य मिक्स फसलें यहाँ के किसान लगा रहे हैं, आत्मनिर्भर हो रहे हैं। आज मड़वे का एम एस पी सबसे ज़्यादा बयालीस रुपये नब्बे पैसे है और समूह किसानों को उसका फसल का सही दाम मिले। हमारे जो हमारी समूह की बहनें हैं जिनकी संख्या पाँच लाख से अधिक है।
एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण अपने पहले बच्चे के जन्म को लेकर चर्चा में बनी हुई हैं। वहीं जब उनकी गाड़ी को मुंबई के हॉस्पिटल के बाहर देखा गया, इसके बाद से फैंस क्रेजी हो गए हैं। वहीं आपको बता दें कि कपल के घर खुशियों ने कदम रख दिया है। जी हां, फाइनली पादुकोण और भवनानी फैमिली का इंतजार खत्म हुआ। अब फाइनली दीपिका के घर किलकारी गूंज चुकी है। रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण के घर एक बेबी गर्ल ने जन्म लिया है। फैंस को जब से ये एक्साइटिंग न्यूज मिली है, उनकी खुशी संभाले नहीं संभल रही। भारत को बांग्लादेश के खिलाफ उन्नीस सितंबर से दो टेस्ट मैच खेलने हैं। इस सीरीज का पहला मैच चेन्नई में होगा। बी सी सी आई ने फिलहाल पहले टेस्ट के लिए ही टीम का ऐलान किया है। दो हज़ार बाईस में कार दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल होने वाले ऋषभ पंत की इस सीरीज के लिए टेस्ट टीम में वापसी हुई है।
तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ रिपोर्टर नेटवर्क। धन्यवाद।
अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि uttarakhand की कोई भी अपडेट मिस ना हो पाए।